मेरे प्यारे बच्चों अब तक हमने क्या देखा बेसिक एरर का कॉस्टिप्ट देख लिया है कैसे एरर की फॉर्मूले हमने देख लिये थे और कैसे उनके नुमेर को सॉल्व करना है वह आज हम लोग डेटेल में देखेंगे last lecture हमने वारे मेडेज सब कुछ बता दिया था कि कैसे हम एरर को plus या combination में या subtraction में में। इसकी numerical से हमाँ क्या होगा पूरा numerical based होगा और सारे प्रॉलम्स जो percentageize are के कै हर तरह का question हम कि question number 1 हमारे यह कहा है कि माल हमारे पास दो resistance है हमारे पास दो resistance है और दोनों resistance की value दे गई है with error limit जैसे आप देखो कि हमारे पास एक resistance दिया गया है जिसकी value कितनी है 100 r1 दिया है r1 is equal to 100 plus minus अब इसकी जो limit यानी absolute error जो दिया है that is the 3 ohm और जो दूसरा resistance है r2 इसकी value कितनी है तो इसकी value है r2 is equal to 200 plus minus 4 ohm यह value हमको दे रखे है हमें करना क्या है हमें यह बताना है कि अगर इन दोनों resistance को series में add किया जाए तो इसका equivalent resistance क्या होगा हमें क्या बताना है कि अगर इनको series में add किया जाए तो इसका equivalent resistance क्या होगा तो series का formula होगा R is equal to R1 plus R2 यह class 10 में आप कड़े हैं कैसे आप resistance को series या पैलल में जोडते हैं तो series के लिए क्या होगा R is equal to R1 plus R2 आप add करो तो add करो तो यह होगा 100 plus minus 3 ohm and R2 कितना होगा R2 is 200 plus minus 4 ohm आप क्या करो कि simple इनको add कर दोगे तो यह क्या होगा यह आपका यह 300 हो गया और यह plus minus इनको भी add करना पड़ेगा that is 7 ohm तो हमारे पास जो equivalent resistance आगया वो आगया 300 plus 7 ohm बहुत simple सा question था तो जिस तरह हमने क्या किया ऐसे addition के question को लगाया ऐसे हम लोग क्या करेंगे हम subtraction के question को भी लगा लेते हैं तो एक example उसका भी देख लेते हैं या एक दोग का हम देख लेते हैं कि दो bodies हैं दोनों के temperature अलग-अलग हैं और हमें क्या करना है हमें इसका temperature difference find करना है जैसे मा लेते हैं कि कि किसी body का initial temperature कितना है initial जो temperature है temperature T1 इनकी value दे गए ही suppose कर लो 18 plus minus 3 degree centigrade यह हमको दे रखा है और इसका जो final temperature है body का जो final temperature है वो कितना है यह दोगर को final temperature हमारा हो गया T2 is equal to यह मा लेते हैं 40 plus minus 2 degree centigrade तो आपको यह बताना है कि यह temperature कितना increase कर गया change in temperature यानि आपको क्या निकालना है delta T और यह delta T निकलेगा किससे T2 minus T1 rise in temperature निकालना है तो T2 minus T1 आप कर लो use करो 40 plus minus 2 degree centigrade 40 degree भी है plus यह क्या करना है substrate करना है तो minus कर लो 18 18 minus 18 plus minus 3 degree centigrade अब आपको क्या करना होगा substrate करना होगा 40 40 और यहां देखो यह minus 18 यहां तो substrate करेंगे करेंगे यहां पे क्या करना होगा अब इनको यह substrate करते हैं इनको हम लोग add करते हैं add करने का मतलब यह होगिया 2 plus 3 degree centigrade यानि हमारे पास जो result आएगा क्या होगिया 10 में से 8 गया यहां देखो कितना हो जाएगा यह 2 हो जाएगा और यह 4 में से 7 गया that is 3 that is 22 22 प्लस माइनस और यह कितना हो गया 5 degree centigrade इसका मत अमारे पास देखो क्या हो गया यह इसका जो resultant आगया डल्टा-T यह इनको तो एड करते है यह इनको एड करना है इनको इसमे भी आपो इनको एड ही करना है यह बेसी चीज़ा जाद रखना है बच्चे थोड़े सी जलदी बाजी में गबरर कर देते हैं यहाँ ही सब्रेक्ट नहीं यहां सब्स्टेट नहीं करना है, इनको भी क्या करना है, इनको एड करना है, यह बड़ सिंपल से प्रॉलम्स है, जिसमें हम लोग क्या कर रहे थे, एडिशन और सब्स्टेक्शन की बात कर रहे थे, हमने एडिशन और सब्स्टेक्शन की प्रॉलम्स को दिस्स किया, अब हम क्या करा है R is equal to V upon I यह relation को दिया गया है कि हमारे पास एक relation R is equal to V upon I और question में हमको दे रहा है कि जो voltage है जो voltage है इसकी value दे रखा है voltage की वे value है क्या है 100 100 plus minus 5 volt यह हमको दे रखा है और साथ में हमें current की value दे रहा कि current की value कितनी है तो जो current की value है वो हम मिल रहे है 10 plus minus 0.2 ampere 10 plus minus 0.2 ampere ये question में में दे रखा कि कि किसी भी resistance के क्लिए हमारे पास जो voltage और current भी value है ये क्या है आपको दे रखा है और करना क्या है you have to find percentage error in resistance R we have to find percentage error in R और R में कितने percent का error होगा यानि अगर हम मालो किसी voltage को measure करते हैं और voltage को इस तरह से measure करेंगे current को ऐसे measure कर रहे है तो resistance में कितने percent का error होगा तो यहां तो बड़ा simple था तरीका हमने आपको पहले बताया था अगर आपको इसके लिए find करना हो relation के R is equal to V upon I है इसके लिए formula बनाएंगे percentage error का तो यह error formula बनेगा क्या तो देखे हो क्या करोगा पहले तो इसका fraction error निकालो so delta R upon R is equal to delta V upon V देखो इसको आप याद करें इसको डिखा जाता है V और यह I minus 1 लिखा जाएगा यहाँ पे हम लोग क्या करते ही भले ही multiplication लेकिन यहाँ इसको add करेंगे plus minus यहाँ यहाँ यूज करोगे और यह power सामने आता है लेकिन आप याद कर फिर सी यह minus है लेकिन हमेशा इसको plus मिल लेते हैं तो यह होगी है delta I upon I आप चेक्टर में हमारे पास क्या है V की वालू कितनी है तो V की वालू 100 है delta V कितना है 5 है इस तरह से I की वालू 10 है और delta I कितना है 0.2 है आप वहले इसको put कर लो यहाँ पे अच्छा इसको percentage निकालना है तो क् अपॉन R into 100 कर दो यह क्या है तिस इस अपरसेंटेज एरर इन R जो धिस क्टो डेल्टा V upon V in to 100 प्लस डेल्टा I upon I into 100 अब क्या दे रखा है हमें जो B की वालू दे रखी यह क्या है यह है 100 है और यह delta V5 है तो solve कर लेते हैं यह होगी है percentage एर इन R में कितना percentage एरर है तो delta V के बने कितने है देखो 5 हो जाएगा अपन V कितना है V is 100 into 100 plus delta I कितना है that is 0.2 0.2 I कितना है that is 10 इसको 10 कर लो और यह हो गया 100 solve कर लो आप देखो इसको cancel कर लो आप इसको cancel करो यह हो गया 5% plus यहाँ change करो यहाँ पर यह cancel हो गया यह कितना हो गया that is 2 हो गया देखो यह क्या हो गया 2% तो आपके पास value कितने हो गया that is 7% यानि आप resistance में कितने percent का इरा कर रहा हो resistance में जो error हो गया that is the 7% clear इस तरह से हम यहाँ 5% error आपको fine कर सकते है चलो अब ऐसे और भी नुबिरकल देखते है जैसे हैं मालों हमको दे रखा है कि if error involved in measurement of side and mass of a cube अभी एक question आप यहाँ और देख लेते हैं कह रहा है क्या कि हमारे पास cube cube है और यह cube का देखो क्या खास बात सबको पता है कि इसके length, breath और thickness कैसी है सेम होती है तो अगर हम यह कह दें कि इसकी length L है इसकी breath भी L है और इसकी height भी कितनी होगी सब यह L होगा तब ही तो यह cube बनेगा अब यह क्या करा है कि जो cube है इसमें आपको बताना है कि इसकी density density जो होगी density इसका डो क्या होगा mass upon volume ठीक है mass upon volume हो गया mass को mass रहे दो और volume क्या होगा cube है तो इसका volume क्या होगा that is LQ यानि आप simple ले लो density rho is equal to cube के लिए हो गया m upon LQ यह formula हो गया अब आदे कोशन में कोशन में क्या करा है इसको जहांस देखते है तो कोशन में करा है कि अगर हम मालो किसी cube की बात कर रहे है और इसके जो हम इसका mass है और side यानि measurement of side यानि जो percentage error है किसमे side में 3% का है और mass में कितना है 4% का है यानि L L में जो error है वो क्या है that is the 3% और mass mass में जो percentage error है that is 4% तो आप बताने कि density में कितने percent का error होगा density में कितने percent का error होगा तो जाना देखते हैं, यह L का मतलब ही हो गया, L का length में percentage का मतलब हो गया, delta L upon L into 100, that is even 3%, और यह mass का मतलब हो गया, delta M upon M into 100, यह आपको दे रखा है, density में निकाल नहीं, तो density के लिए relation बनाते हैं, density के लिए क्या formula बनेगा, so delta R upon R into 100, this is equal to, यह relation बनाओ, delta M upon M into 100, अच्छा एक लिए और देख ले ना, इसको आप चाहो तो ऐसे कर लो, L के power minus 3, L to power minus 3 कर लो, यह क्या हो गया, इस power को सामने देख, हमने पहले बताया था, यह power कहा था है, सामने आएगा, बट यह negative है, इसको बादि भी इसको क्या करेंगे, positive लेंगे, और यह 3 हो जाएगा, delta L upon L into 100, यह हमें value मिल गई, और हमें दे रखा है, यह value कितनी है, यह value दे रहा है 3%, और mass का कितना दे रहा है, that is the 4%, तो आप calculate कर लो, यानि density में कितना percent का error हो गया, यह mass में कितना हो गया, mass में 4% हो गया, plus 3 into length में कितना है, यह 3% है, यह कितना हो जाएगा, 4 plus 9, 4 plus 9, क्या हो गया, 13%, clear, तो देखो, इसमें हमें ऐसे कोशा और मिलते जाएंगे, आप तो, पहले कोश्चन तो एक बड़ा values दे रही थी, दोनों को add करना था, add में कैसे हम लोग error निकाले थे, subtraction में क्या करना था, clear, अब हमारे पास जो नए तरह का question आ रहा है, वो कैसा रहा है, formula based आ रहा है, जिसमें question में आपको formula दे भी सकता है, नहीं में दे सकता है, जैसे हमने कहा कहा, इस question में आपको दे रख 4% का है, तो आपको इसके density में कितने % का error होगा, तो आपको यह formula याद रखना पड़ेगा, या जिस question की भी बात करेगा, तो आपको formula याद होना चाहिए, तो कुछ ऐसे question और कर लेते हैं, जिसमें आपको formula खुद रिकॉल करके, वहाँ पर error निकालना होगा, और फिर ऐसे question आएगे, जहाँ पर आपको formula दिया रहेगा, formula का मतलब एक equation दे रखेगा, और उसमें values की percentage error देखेगा, तो आपको finally percentage error को निकालना रहेगा, तो next question आपको देखते है, अब हमारे पास question रिकाता है, कि मान लोग कोई sphere है, इस sphere के radius में, इस sphere के radius में, इसके measurement में हमारे पास जो error है क्या है वो, that is the 2%, इसका जो radius है, radius के measurement में, delta r upon r into 100, it is given 2%, यानि किसी sphere के radius के measurement में, हम कितने percent का error है, that is 2%, तो हमें यह बताना है, कि इसके volume में, कितने percent का error होगा, हम क्या बताना है, delta v upon v into 100, यह कितना आएगा, कितना percent आएगा, तो देखो, आपको करना क्या है, आपको radius पता है, volume निकालना है, तो volume के लिए formula आपको पता है, किसका sphere का formula v is equal to 4 by 3, pi r q, यह हमें formula मिल गया है, अब इसमें यह देखो, हमें relation स्टैबिस करना है, इसके लिए, percentage error के लिए, तो अगर हम यहां यह कितने, delta v upon v into 100 is equal to, अब एक यह आप में याद रहने ही, कि ऐसे constant term, देखे, जैसे यह जो value है, numeric value दे रखा है, इसका measurement हमने तो कुछ किया नहीं, यह constant ना, इसको हमने measure तो किया नहीं, ना तो πाई को measure किया, ना दफोरी, तो constant term है, तो इनको हम लोग निगलेट करते थे, इनको छोड़ देते हैं, या ऐसे term जिसका measurement हम नहीं करते हैं, उनको हम लोग constant बान करके वहां से हटा देते हैं, तो अबर पास बज़ा क्या r cube, और r cube बचेगा, तो यह 3 आपका सामने आएगा, यह power हमारा सामने आता है, तो delta r upon r into 100, देखिए, और question में क्या दे रखा, delta r upon r into 100, इसकी value दे रखा है, that is the 2%, तो यह हो गया 3 into 2%, that is equal to 6%, यह हमारे पास value में जो percentage अर आ गया, कितना हो गया, that is the 6%, ऐसे मारे पास question एक और आता है, बहुत अच्छा सा question है, यह NCRD का है, आपसे पूछेगा कि kinetic energy में कितने percent का error है, अगर उसके mass और speed में 2% और 3% के error है, तो, देखिए, mass में क्या गारा है, कि mass में जो error है, mass में जो error है, वो 2% का error है, और speed में जो error है, that is 3% का, तो आपसे पूछा है कि इसके kinetic energy में कितना percent error हो तो kinetic energy क्या हो गया, k is equal to half mv square, formula बलाते है फिर से, delta k upon k into 100, this is the kinetic energy, यह फिर से देखो, यह हमारा constant हो गया, इसका measurement हमने किया नहीं, इसलिए क्या है, constant है, और क्या करेंगे, छोड़ देंगे, इसका कोई use नहीं करेंगे, अब इसके लिए बनाओ, delta m upon m into 100, plus, अब यह power सामने आएगा, तो 2 into delta, v upon v into 100, हमें क्या-क्या दे रखा है, देखे, हमें दे रखा, mass में कितने percent करेंगे, यह value हमारी, दे रखे, that is 2 percent, plus 2 into, velocity में कितना है, that is 3 percent, simple सा question था, यह हमारा solve हो गया, 2 percent plus 6 percent, that is 8 percent, तो यह देखे, किस तरह से हमने, बड़ी simple तरीके से, इसमें percent error का हमने find कर लिया, तो एक question और करते हैं, तो कि NCRT का problem है, इसमें करा है कि Z is equal to A के पावर 4, B के पावर 1 by 3, divided by C, D के पावर 3 by 2, question में करा है कि find the relative error in Z, क्या करना है, relative error निकालना, relative error का निकालना, in Z, ठीक, relative error, percentage भी निकालना है, बड़ आप से पूछा है कि relative error निकालना है Z में, तो आप simple बना रहो, relation क्या होगा, delta Z upon Z, यह तो relative error है, और ऐसे सब को arrange करना है, तो arrange करने के लिए क्या लिखना जोद लिख सकते हैं, तो इसको एक साथ दुबार, A के पावर 4, B के पावर 1 by 3, C के पावर minus 1, और D के पावर 3 by 2, तो इसको देखते हुए, आप arrange करते हैं, बोग, क्या आएगा, A के पावर 4, that is 4, delta A upon A, यह तरीका है हमार लिखने का, plus B हो गया, B के पावर कितना है, 1 by 3, so delta B upon B हो गया, plus C के पावर minus 1 है, लेकिन हम क्या लेंगे, plus ही लेंगे, तो आप चाहता 1 को mention कर लो, delta C upon C, यहाँ पी फिर से देखो, यह हो गया, minus 3 by 2 अगर है, उपर जाले तो minus 3 by 2 into delta D upon B, यह हो गया हमारा क्या, यह हमारा निकल गया, relative error, question भी इतना ही पूछा गया है, और आप से पूछता percentage निगाने के लिए, तो 100 से सम्में, multiply कर दो, और आगे further question में आपको इनकी values अगर दी गई है, A में कितना percentage, B में कितना है, तो आप वहाँ solve कर सकते, जैसे हमारा अगले question में दे रखा है, अगले question में क्या दे रखा है, कि आपको एक relation दे रखा है, relation कुछ ऐसे है कि P is equal to AQ B square divided by under C into D, और यहाँ कहारा है कि A, B, C, D में जो error हो रहे है, वो है 1, 3, 4, and 2% के, तो हमें क्या करना है, हमें find करना है, कि what is the percentage error in P, तो relation फिर से बनाते हैं, तो आ minus half and D के power minus 1, आप relation बनाओ, delta P upon P into 100 is equal to 3, delta A upon A into 100, plus B के power 2 है तो twice, delta B upon B into 100, और साथ में वारे पास क्या है, C है, यह निए plus, यह minus है गले, फिर से plus लेंगे, half, delta C upon C into 100, और finally क्या है, last में, D है, minus 1 है, फिर से plus लेंगे, delta D upon D into 100, यह हमारा formula बन गया, अब इसमें करना गया है, इनकी values को put करना है, so 3, delta A upon A into 100 की value किया है, that is the 1%, यह हो गया, 1% plus 2, B में कितना percent करे रहे है, that is the 3% हो गया, C में कितना percent करे रहे है, that is the 4%, that is 1 by 2 into 4%, और finally हमारे पास, D में कितना है, 2% है, that is 1 into, यह आपका हो गया, 2%, solve कर लो, यह 2, 2, 4 कर जा यहां पर, कितना हो जाएगा, 3 plus 6 plus 2 plus 2, that is 13%, यह कितना आगया, P में, जो error आगया, 13% का आगया, कि कैसे हम लोग question solve कर रहे है, ऐसे relative error है, इस तरह से percentage error में, question में values दे भी सकता है, नहीं भी दे सकता है, यह formula आप बना लीजी है, और इस तरह से question जब देगा, तो इसको ऐसे solve भी कर सकते है, तो फिर आप कुछ नए question और भी मनों देखते है, तो एक हम अलग सा question कर दे आ रहे है, यह question यह भी हमारा NCID का है, और यह में में भी आ गया है, question कुछ इस तरह से है, जहांस देखना, खुड़ा question यह अलग तरह का है, इस question यह करा है, कि हम type rate निकालना है, type rate निकालना है किसके लिए, आपका g निकालने के लिए हमारे पास एक relation है, और simple pendulum के मदद से हम लों निकालते हैं, और इसका जो relation होता है, यह आपको दे रखा है, कि t is equal to, time period का formula है, t is equal to 2pi under root l upon g, क्या है, l upon g, यह हमारा formula हो गया, किसके लिए, time period निकालने के लिए, किसका, simple pendulum की मदद से, तो यह हो गया हमारा simple pendulum, आपको पता होगा, नहीं है, तो आप लोग देख लोग देर देर आगे चल करके आएगा, तो यह आपका simple pendulum हो गया, simple pendulum को क क्या करते है, इसकी mean position से थोड़ा सा हम release करके छोड़ देगे, तो यह क्या करेगा, अपनी mean position के two and two motion करता रहेगा, तो यह जो complete oscillation होगा, वो that is the time period, और t is equal to 2pi l upon g, जहां आपका यह l हो गया, यह length हो गया, यह l आपका यहा हो गया, center of mass, यहानि यहां से और यहां तक, यह l हो गया, तो आप से क्या रहा है कि जो length हमने measure किया है, इस length की जो value है, वो है 20 centimeter, इसको देरा 20.0 centimeter, और आप से क्या रहा है कि जिस instrument से measure किया गया है, उसका जो resolution है, यह उसका जो list count है, वो क्या है, यानि delta L, जो है, वो क्या है, question में दे रहा है, 1 millimeter, 1 millimeter, that is 0.1 centimeter, अब यह क्या oscillation है, इसके 100 oscillation, और उस oscillation का जो time period है, वो कितना है, 90 second, यानि जो time है, वो कितना है, t is equal to 90 second, और उस time को किसे measure कर रहा है, तो यह है, हमारे पास एक stop watch है, और जो stop watch है, या wrist watch कह सकते हो, उसका जो resolution है, या list count है, वो क्या है, that is 1 second, या delta T कितना दिया है, delta T दिया है, 1 second, इसमे इसके 100 oscillation, 100 oscillation से कोई मतलब हमारा यहाँ नहीं है, फिलाल इस question में यहाँ पे, तो आप से पूछ रहा है, what is the percentage error in G, G में कितना percent का error होने की chances है, तो आप पहले तो G के लिए formula निकालते हैं, तो G का formula कैसे निकलेगा, तो यहाँ square कर तो T square is equal to 4 pi square into L upon G, और यहाँ से हम लोग G के लोगो निकाले हैं, कि G कितना होगा, so G is equal to G को इधर shift करोगे, तो यहाँ आएगा 4 pi square, L upon T, T square, clear हो गया, अब इसको change करते हैं, कि समिफ, इसके percentage error की term में, so delta G upon G into 100, this is equal to what, अब यह तो 4 pi square, यह तो मारा constant होगा, इसको छोड़ना पड़ेगा न, इसको तो आप measure कर नही हो तो यह आपको छोड़ना पड़ेगा, तो relation क्या होगा, delta L upon L into 100, और क्या हैगा, यह देखो 2 पर जाएगा, तो यह 2 फिर से सामने आएगा, और delta T upon T into 100, इतना तो समय आ गया होगा, यह 2 पर जाओगे, minus रहेगा, लेकिन minus फिर भी किसमें होगा, plus में ही होगा, अब आपक twice, delta T कितना है, यह आपका 1 second होगया, time आपने measure किया है, 90 second into 100, solve कर लेते हैं, solve करो तो यह होगया, 0.5 देख लो, यह करोगे तो आपका 10, 10 upon 20, that is 1 upon 0.5 होगया, इसको solve कर लो, तो यह होगया, 20 upon 9, ठीक है, यह होगया, 0.5, और इसको 20 upon 9, solve करोगे तो यह 9 दिन अठार, यह नहीं, 2 point something आएगा, 2.22, ठीक है, यह कितना होगया, 2.22, add कर दो, यह होगया, आपका answer finally, 2.72%, तो G में जो percentage error आगया, क्या होगया, 2.72 का percentage error आगया, तो अब आपको लग रहा कि कितनी variety की question हमारे इसमें बन सकते हैं, और भी question है, उनको भी ऐसे question है, जिसमें आपको, खुछ से आपको formula दिया है, कहीं formula नहीं दिया है, तो ऐसे question को आप basis करें, कुछ को और question देखते हैं हम लोग, अब एक special question देखते हैं, दोको यह need 28 question है, बहुत ही अच्छा question दे रहा है, कहारा है कि आप mass, length, और time, यह 3 जी दे रहा है, mass, length and time, इस 1 परसेंट, 1.5 परसेंट, 1.5 परसेंट, 1.5 परसेंट and 3 परसेंट, mass, length और time में जो percentage error है, इनके वालू दे रही यहाँ पर, अब आप से कहारा है कि एक physical quantity है, आपको पास एक physical quantity है, इस physical quantity, जो इसका dimension क्या है, ml-1, t-1, इस physical quantity में कितना percentage error होगा, यह जो physical quantity है, इसके measurement में कितने percent का error होगा, ठीक है, देखो दोबारा, हमरे पास देरा mass, length, और time में जो percentage error है, 1%, 1.5, 3% है, हमें बताना है कि एक physical quantity, जिसका dimension, देको dimension कहा है और यह कहा है, दोनों को merge कर दिया है, तो dimension, ml-1, t-1, इसके इस physical quantity में कितन percentage error होगा, तो कोई दिकत नहीं है, आप यहाँ बना लोगा, यानि delta q upon q into 100, यह होगे percentage error, यह दे रखा आपको, mass में यानि delta m upon m into 100, इसकी value दे रखी आपको, यहाँ पे तो यह minus सामने आएगा, तो भी यह plus ही रहेगा, delta l upon l into 100, इसकी value भी आपको मिली है, यह भी minus हैगा, ले सारे value तो दे रहे हैं हमको, यहाँ देखो, यह आपको दिया 1% plus यह 1.5% और यह कितना है, 3%, add कर लो, 3, that is 5.5%, बहुत सा सिपल से, यह थोड़ा सा अलग question हो गया, नया question हो गया, यानि यह q में कितना percent career हो गया, 5.5% कर गया, और question देखते हैं हम लोग, किस तरह से, तो अब हम कुछ आपको अलग तरह question बताना जा रहा है, ऐसे question तो हमने maximum कर चुके हैं, एक दो question ऐसे देख लेते हैं, जो थोड़ा सा अलग है, अलग इस sense में है, जैसे हमें कहा रहा है, कि एक circuit है, और इस circuit में जो voltage है, voltage या across the lamp, जो दिया है, V is equal to, यह दे रहा है, 6.0, 6.0 प्लस माइनस, 0.1 volt, 0.1 volt, यह हमको voltage दे रहा है, और दे रहा है, उस circuit में जो current है, इसकी value भी दे रहा है, current पास पूरदा, circuit यह क्या होगा है, current की value है, यह value आपको दे गई है, that is the 4.0, 4.0, प्लस माइनस, 0.2, 0.2 ampere, यह हमें इसकी circuit में voltage और current की value दे रहा है, अब question में क्या पूछना चाहरा है, तो question में एक कर रहा है, कि find the power consume, आपको पूछ रहा है, find the power consume, तो क्या करना है, आपको निकालना है, power consume, कितना power consume हो गया, तो देखो, अगर आपको याद होगा, class 10 तो रहा सा recall कर लो, क्या recall करना है, कि power P is equal to V into I, यह formula है न, P is equal to V into I, तो power तो निकल जाएगा, लेकिन यह कहां जाएगा, इसके errors कैसे जाएगे, तो आप तो simple दे पहले कहलो, तो V, V कितना है, 6 है, और V कितना है, I कितना है, 4 है, तो यह तो multiply कर दोगे, आपका होगे, 24 watt, यह power तो हो गया, बट इनका क्या करना होगा, अब इनके लिए जड़ा देखते हैं, यानि आपको लिखना क्या है, आपको लिखना तो P plus minus delta P, यानि हमें अब delta P की ज़रुत है, यह delta P कहां से आएगा, यह delta P कैसे आएगा, तो इसका तरीका देखो, देखी, power is equal to क्या है, V into I है न, तो आप इसको change करो, delta P upon V is equal to delta V upon V plus delta I upon I, यह तो हमें पता ही है, अब आप देख लो, delta V upon V का मतलब क्या होगे, 0.1, 0.1, divide by V कितना होगे, that is 6, यह 6 से divide कर दो, plus I कितना है, यह 0.2 है, 0.2 है, और यह I कितना है, यह आपका 4 होगया, इनको solve कर लेता है, यह क्या मिल लेगा, delta P upon P, P के वालो हमें पता है, P के वालो हम निकाल चुके 24 V, यानि आप वाट निकाल चुके हो, यह वाट होती है, so delta P is equal to कितना हो जाएगा, इनको solve करेंगे, त plus I get 2 upon 40, solve करते हैं इसको, और यह क्या होगा, यह power, power कितना है, देखिए, यह 24 V, बस अब solve कर ले इसको, 1 upon 60 plus 2 upon 40, इनको solve करते हैं, और solve करने के बाद, क्या करेंगे, इनके जो power की value है, इस power की value से क्या करते हैं, multiply करेंगे, तो यह power की इसको solve करेंगे, तो यह लगबग मारा 1 upon 15 आएगा, यह 1 upon 15 into 24, यह delta P की value आएगी, इसको भी solve कर लो, 15 दून अ 30, यह यह 1 point, इसकी value कुछ आने चाहिए, that is यह आएगा, 1.6 watt, 1.6 watt हो गया, तो final answer हमारे पास क्या हो गया, यह यह प्लस, यह आपकर देखिए, P क्या हो गया, 24 हो गया, और यह plus minus 0 point, sorry, 1.6, यह हमार हो गया, power consumer, clear हो गया, तो देखो, कैसे question मारे इस तर से आया, इस तर से question मारे पास और भी बनते रहते हैं, तो आप मेरे सबसे आप और इससे question का practice करिए, हमने इस सारी details को discuss कर लिया है,